नमस्कार दोस्तों, मैं हूं रामदेव और बहुत बहुत स्वागत है आपका मेरे इस YouTube channel में जिसका नाम है My Healthy India. और दोस्तों आज की इस वीडियो में यहां पर मैं आपसे बात करूंगा 15 दिन में Migraine से छुटकारा दिलाने वाली आयुर्वेदिक दवाई के बारे में। जी हां दोस्तों, आज की इस वीडियो में यहां पर हम बात करेंगे Baidyanath के Pathyadi Kadha के बारे में, जो किसी भी तरह के सिरदर्द की नंबर वन एक आयुर्वेदिक दवाई होती है। देखिए दोस्तों, यहां पर ये जो Pathyadi Kadha है उसके रिजल्ट काफी अच्छे हैं। देखिए सभी प्रकार के सिरदर्द में ये लाभकारी होती है, जैसे कि आधा सीसी यानी कि Migraine है या फिर किसी भी तरह का सिरदर्द है तो उसमें ये फायदेमंद होती है। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में यहां पर मैं आपसे बात करूंगा कि ये जो Baidyanath की Pathyadi Kadha है उसकी प्राइस और पैकिंग क्या है, इसे आप कहां से खरीद सकते हैं, इसमें जड़ी बूटियां कौन सी डाली गई हैं, और उसके बाद हम बात करेंगे इसके फायदे हैं, लेकिन कौन सा वो Migraine है या फिर कौन सा सिरदर्द है, किस कारण से होता है और किस कारण में होता है तब ये लाभकारी होती है। इसके बाद हम बात करेंगे कि इसका डोज क्या होता है, इसका सेवन कैसे करना चाहिए और कितने समय तक आपको लेना चाहिए। लेकिन दोस्तों उससे पहले अगर आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो यार लाइक कर दीजिए और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना। अब दोस्तों यहां पर बात करते हैं कि ये जो Baidyanath की Pathyadi Kadha है उसकी प्राइस और पैकिंग के बारे में। तो देखिए एक सौ सत्तर रुपए में ये आपको चार सौ पचास एम एल मिल जाती है। अगर आप इस Pathyadi Kadha को खरीदना चाहते हैं तो मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दी है, आप उसको वहां से परचेस कर सकते हैं। अब दोस्तों यहां पर बात करते हैं कि इसमें जड़ी बूटियां कौन सी डाली गई हैं। तो शायद आप देख पा रहे हैं इसमें है हरीतकी, बहेड़ा, आंवला, हरिद्रा, नीम छाल, इसके अलावा गुड़ूची यानी कि गिलोय, दाही फूल और गुड़। तो ये जो सारी जड़ी बूटियां हैं वो डाली गई हैं जो आपके Migraine को ठीक करती है। अब दोस्तों यहां पर बात करते हैं कि किस तरह का Migraine है, किस कारण से होता है, तब इसका सेवन किया जाता है। तो देखिए अगर आपको Migraine है यानी कि आधा सीसी है, चाहे वो किसी भी कारण से हो, कई बार ऐसा भी होता है कि धूप में जाने से लोगों को सिरदर्द होता है तो उसमें ये लाभकारी होती है। अगर आपको एसी में रहने से भी सिरदर्द होता है तो उसमें भी ये लाभकारी होती है। कुछ खाने के बाद अगर आपको सिरदर्द होता है यानी कि पेट में गैस बनने के कारण अगर आपको सिरदर्द होता है तो उसमें भी ये लाभकारी होती है। अगर आपको पुराना सिरदर्द है, लंबे टाइम से अगर आपको सिरदर्द है तो उसमें भी ये लाभकारी होती है। इसके अलावा ये जो Pathyadi Kadha है वो आंख, कान या फिर किसी भी तरह का दर्द है तो उसे ये दूर करने में मदद करती है। इसके साथ साथ ये नेचुरल होने से ये आपकी इम्यूनिटी भी बढ़ाती है। अब दोस्तों यहां पर बात करते हैं कि ये जो Baidyanath की Pathyadi Kadha है उसका सेवन कैसे करना है। तो देखिए आपको 10 से 20 एम एल लेना है दिन में दो बार समान मात्रा पानी के साथ। आप इसे खाने के बाद ले सकते हैं, लेकिन आपको ये भी ध्यान रखना है कि आपको जो है वो मिर्च मसाले ज्यादा नहीं खाना है, खट्टाई वाली नहीं खानी है, तेल या फिर गरम मसाला है, बासी भोजन है तो तब आपको इसके साथ सेवन नहीं करना है।